उन्नीस सौ साठ का वो जमाना जब हिंदी सिनेमा पूरे विश्व में प्रसिद्ध हो रहा था और स्थानिक फिल्मों के कलाकार हिंदी फिल्मों में अपनी किस्मत आजमा रहे थे। ऐसे में नृत्य प्रधान अभिनेत्रियों को नई रूपरेखा देने का काम जिसने किया, उस padmini की कहानी आज मैं चित्रा आपको सुना रही हूँ आपके अपने channel biography and real life story पर। दोस्तों, padmini वो अभिनेत्री हैं जिनके बारे में कहा जाता है कि उनका जिक्र किए बिना हिंदी सिनेमा अधूरा सा है। यहाँ तक कि ये भी कहा जाता है कि जिनके पैर यदि हिंदी सिनेमा में नहीं पड़ते तो हिंदी सिनेमा अधूरा सा रह जाता। जी हाँ, Ragini, Lalitha और padmini, इन तीन बहनों की जोड़ी ने हिंदी और दूसरी अन्य भाषाओं में नृत्य कला को सिल्वर स्क्रीन के जरिए आम जनता तक पहुंचाया। इस अद्भुत योगदान की वजह से इन तीनों को ट्रावणकोर सिस्टर कहा जाने लगा। padmini का जन्म आज की तिरुवनंतपुरम में बारह जून उन्नीस सौ बत्तीस में हुआ था। मूल रूप से उनका परिवार नृत्य घराने से आता है, इसलिए परिवार के सभी लोग भरतनाट्यम में माहिर थे। तमिल, तेलुगु, मलयालम और हिंदी फिल्मों में एक साथ एंट्री लेने वाली padmini की पहली फिल्म कल्पना उन्नीस सौ अड़तालीस में रिलीज हुई थी। तब उनकी उम्र सोलह साल थी और इस फिल्म में उनका डांस लाजवाब रहा। इस फिल्म में उनकी बड़ी बहन Lalitha भी दिखती हैं। इन दोनों की सबसे छोटी बहन Ragini ने उन्नीस सौ छप्पन में नया आदमी फिल्म के साथ हिंदी फिल्मों में पदार्पण किया। Vyjayanthimala ये चौथा नाम था जिनकी भरतनाट्यम की नृत्य कला आज भी मशहूर है। पर इन सबसे पहले वो padmini ही थी जिन्होंने तीस साल तक ढाई सौ फिल्मों में काम करते हुए पारंपरिक नृत्य कला को घर घर तक पहुंचाया है। जब padmini की फिल्में हिट होने लगी तब कई अन्य दक्षिण भारतीय कलाकार हिंदी फिल्मों में काम करने लगे। इतना ही नहीं, जब स्थानीय सुपरस्टार्स हिंदी फिल्में करने लगे तब उन फिल्मों को डब करके स्थानिक सिनेमा घरों में चलाया जाने लगा। थिरकते हुए padmini का अंदाज जितना खूबसूरत है, वही खूबसूरती उनके चेहरे पर भी दिखाई देती है। अपनी जबरदस्त एक्टिंग के जरिए padmini कुछ ही महीनों में फिल्मों की केंद्र बिंदु बन गई। अपने जीवन काल में वे सबसे ज्यादा बार तमिल फिल्मों में दिखीं, पर जिन जिन हिंदी फिल्मों में उन्होंने काम किया वो उस वक्त की सुपरहिट फिल्में मानी जाती हैं। इनमें शामिल हैं मेरा नाम जोकर, जिस देश में गंगा बहती है, आशिक, अमरदीप, पायल, अफसाना, वासना, चंदा और बिजली, बाबू भाई मिस्त्री की महाभारत जैसी कई फिल्में।
लाजमी तौर पर एक्टिंग की खूबी दिखाने वाली padmini तमिल, मलयालम और हिंदी फिल्मों की उस दौर की सबसे महंगी हीरोइन भी थी। इसीलिए तमिलनाडु में उन्हें नाट्य पैरोली के नाम का खिताब मिला। उन्नीस सौ अड़सठ की Thillana Mohanambal film Tamil film industry की कल्ट फिल्म मानी जाती है। इतना ही नहीं, अपने जीवन काल में उन्होंने एक रशियन फिल्म में भी काम किया जिसका नाम है जर्नी बियॉन्ड थ्री सीज। उन दिनों धीरे धीरे जब वैजयंतीमाला का जलवा दिखने लगा, तब padmini को लोग उनका विरोधी मानने लगे थे। कहा जाता है कि ये दोनों अभिनेत्रियां एक दूसरे से हमेशा दूर रहती, क्योंकि दोनों का एक्टिंग और डांसिंग का स्टाइल लगभग एक जैसा ही था। उन्नीस सौ इकसठ में padmini की शादी यू एस ए में बसे रामचंद्रन से हुई, जो पेशे से डॉक्टर थे। शादी के बाद उन्होंने फिल्मों से थोड़ी दूरी बना ली और अपने परिवार को ज्यादा समय देने लगी। कहा जाता है कि इसका सीधा फायदा वैजयंतीमाला को हुआ, क्योंकि padmini के रिटायरमेंट लेने के बाद वैजयंतीमाला को बहुत सारी बिग बजट फिल्में मिलने लगी। एक्टिंग से रिटायरमेंट लेने के बाद उन्नीस सौ सतहत्तर में padmini ने न्यू जर्सी में Padmini school of fine art की स्थापना की, जो आज अमेरिका का एक प्रतिष्ठित डांस स्कूल है। padmini जी के इकलौते बेटे प्रेमानंद का जन्म उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ। अपने अभिनय और कला से इंडियन फिल्म इंडस्ट्री को बहुमूल्य यादें देने वाली padmini का देहांत चौबीस सितंबर दो हज़ार छह को चेन्नई में हुआ।